हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को कलिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियोज के वारे में अव्टेट आ आने ठर ठर कांपा फूला पाकिस्ताण जंग करतो जंग करतो बस करो खुदा के लिए बस करतो जाल्मों बस करतो पाक वाजमें फैली घबराहढ पाकिस्तान आर्मी जंग नहीं करना जाते है वो दल गए पाकिस्तानियों के सौर लेकिन खुदा के लिए इस तरह तो ना करो कि अभी चले जाओ किश्मी साथ से पहले उनको बिजवाएं जो जंग लड़ना चाहते हैं उनको सिरी नगर पहुचाएं ताकि वो शुरू करें ह हम बाद में आजाते हैं खलना एको को खौफ में देखा है कभी वो क्या करने लगे हो क्या क्या कर रहे हो तुम लोग टोटी तुम्हारे पास है नहीं भुके नंगे तुम हो यह बो पर तुम्हारी नजर है जंगों पे चड़े हुए हो जिहां रोटी अमन शांती भाइच पाकिसानी आवाम को सब कुछ एक साथ यादा रहा है पाकिसानी प्रधान मंतरी इमरान खान को हिंदुस्तान को धंकी दिये 24 गंटे का वक्त भी नहीं गुज़रा था कि पाकिस्तानी टीवी चैनल्स पर पवाल खड़ा हो गया पाकिस्तानी इमरान को ही पोसने लगे अमन के कसीदे पढ़ने लगे उन्हें इतिहास के सारी जंगों का अंचाम याद आ गया है वो अपने बीएंट को समझा रहे हैं कि वो जंग के नाम पर पुछनता को गुम्रा ना करें ये जंगों में और ये जाके आप उठके तो आपने 65 की जंग लड़ी शिमला हो गया 71 की जंग लड़ी ताशकंद हो गया करगल की जंग लड़ी कलिंटन हो गया खुदा के लिए ना करें इस कौम को जी हाँ सारे पाकिस्तान को उपर वाला याद आ गया है हर शक्स यही दूआ कर रहा है कि भारत के प्रदान मंतरी इमरान की इस गलती को कहीं गंपीरता से ना ले ले इसलिए हर पाकिस्तानी चैनल पर बताया जा रहा है कि इमरान बद्दमीज है वो तो ऐसी बहन की बहन की बाते करता ही रहता है मोधी समझदार है और उन्हें ऐसी बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए अमरान खान लिटरली कालिया निकालने बुरी लैंग्विज यूज इसकार है जी हां बचकानी बात ही तो है इमरान की जो वा आखरी साथ तक कश्मीर को लेकर लड़ने की बात कर रहे है क्योंकि हर पाकिस्तानी समझ चुका है कि कश्मीर का मुद्दा अब हमेशा के लिए खत्म हो चुका है और अब इमरान कश्मीर मुद्दे का जुन जुना लेकर भले ही दुनिया बर में गूंगते रहें उससे होगा कुछ नहीं पाकिस्तानी अब अपने परदान मंतरी को अपने गिरेबा में जाकने की सलाह दे रहे हैं इमरान की पार्टी के लोगों को भी समझ नहीं आ रहा है कि वो टीवी पर बहस में इमरान का बचाओ करें तो भी कैसे करें अब समली के अंदर जो खड़े होगे प्राइम मिनेस्टर ने तक्रीर की है किस तरह की तक्रीर चाहिए थी क्या वो कहते हैं क्या कहते हैं कि मेरे पास एक टॉमिक बटन मेरे पास है मैं दुबाने लगाओं इसके बाइर जाओंगा यह बात करते हैं बेबसी इसे ही कहते हैं इमरान भी जानते हैं कि इस बार भी मोदी की डिप्लोमेसी का जोड़दार थपड़ उनके मोपर बढ़ा है लेकिन चाह कर भी वो अपना दर्द अपने मुलक के सामने बया नहीं कर सकते हैं दूसरी तरफ लोग हकूमत को वो वक्तिया दिला रहे हैं जब भारत लगातार पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा था जिसके बदले पाकिस्तान लगा था भारत की बीट में खंजर गोपता रहा मुदी जो है ऑन रिकॉर्ड मौजूद है उसने का मैं अफगानिस्तान में मौजूद था और मैंने पता किया कि नवाज श्रीव साब कहा है और मैं इसलिए उनको मिलने के लिए आ गया इन्होंने उसका भी एक एक फसाद बनाया जिसको आज भी वो बचैरी जिकर कर रही है ये बताईए कि उसका हमारे घर चल के आना बुरा था आपका वो टेलेफॉन नहीं उठाता इस इंसर्ट से तो वैसे ही आपको शर्म आ जानी चाहिए आपका फोन मूठ खाने का रवादार नी है हमारे घर वो चल के आया था यही यहां इस मुल्क के अंदर मेनारे पाकिस्तान के नीचे वाजबाई ने खड़े होके पाकिस्तान की हिस्टरी में पहली दफ़ा पाकिस्तान को रिकिंगनाईज किया वक्त वक्त की बात है आज पाकिस्तान के टीवी चैनल पर अमन की बाते गुंज रही है आगे बताएंगे पाकिस्तानी पाज आखर क्यों गबराई होई है पाकिस्तान आर्मी जंग नहीं करना चाहती चुपज़ाइस की यह वजह उसकी यह नहीं है के इनके कोई पर एकनॉमिक प्रेशर्स घुर फियर ओफ लुजिंग घुट वजह यहां के जंग जो है वह एक्सपोस नगर दे पाकिस्तान आर्मी के स्ट्रेंथ को और अगर एक ड वो जो औरा है वो अथौर्टी है जिस पर वो पाकिस्टानी कौ्म के पर रूल कर रहे हैं वो चार दफर दूस कर चुकी है लेकिन वो बानते नहीं है ना वो पब्लिक डिस्कोर्स में क्या है आपने पड़ा ना बच्पन से लेगर आप तक 65 की जंग हम जीते हैं 48 में हमने आ करना हम तो से रिनगर जा रहे थे यहीं डिस्कोर्स पताते हैं ना ठीक है जंग यह नहीं चाहते हैं जंग यह अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं पाकिस्टान आर्मी बहुत मुद्दत हो गई मुझे नहीं पता कभी थी या नहीं थी प्रफेशनल आर्मी और वार आर्मी वाल खुद पाकिस्तानी मान रहे हैं, यगर भारत पाक जंग के मैधान में टकराई तो पाकिस्तान की शिकस तै और तै है पाकिस्तान की तबाही पाकिस्तानी इस हकीकत से भी अब नजरे नहीं चुरा रहे हैं कि उनकी फौज के पास जंग लड़ने के पैसे नहीं है उनकी फौज अब तक भीग में मिले पैसों पर इतराती थी और वो भीग कब की मिलना बंद हो चुकी है क्योंकि अमरीका ने वो कोलीशन स्पोर्ट फंड के नाम पर इनको एक फ्री खता दिया हुआ था एक लाइन खोली थी के आर्मी को खुश रखने के लिए पचास्ती मिलियन डॉलर पर मन्त पर येर आठ सो पचास मिलियन डॉलर आर्मी को एवी कैश दे रहा है वो बंद एकिप्मेंट बंद हर चीज बंद हो गई सूचिए इमरान ने तैश में आकर जंग की धमकी तो दे दी अब सारा पाकिस्तान उन्हें पानी पीपी कर कोस रहा है अगर जनता का ये हाल है तो विपक्ष क्या कुछ नहीं कर रहा होगा बिलावल बिलविला रहे है मौका जो है लंबे वक्त के बाद ये मौका आया है जब इमरान खान से अवाम नाराज है और हर कोई उन्हें नाकाबिल बता रहा है अब जब सारा पाकिस्तान ही सच बोल रहा है तो ऐसे में बिलावल भला क्यों पीछे रहे है उन्होंने भी खुल कर कह दिया है कि इमरान के आटमी धमकी के बाद अब मोदी पियो के भी चीन कर रहेंगे पहले हमारा किश्मीर पे पॉलिसी क्या होता था अब खान की बाद इमरान के नाकामी के बादे सेलेक्टिट की वज़ा से इनकी नाकामी की वज़ा से इनकी ग्रीव की वज़ा से पाकिस्तान का क्या पॉजिशन है कि हम मज़फरबाद को कैसे बचाएंगे ये आज पाकिस्तान की फॉर्ण पॉलिसी की पॉजिशन है बिलावल तो खैर अपनी सियासी रोटियां सीख रहे हैं लेकिन जानकारों को असली रोटियों की फिक्र है पाकिस्तान भायानक आर्थिक तंगी से गुजर आए उसके पास कर्ज चुकाने तक के लिए पैसे नहीं है महिंगाई के कायर से पाकिस्तान में हाहाकार मचा हुआ है और ऐसे में अगर पाकिस्तान का भारत के साथ तनाव और बड़ा और बात चोटी मोटी जंग तक कहुँच भी उखे तो इस बार पाकिस्तान को कर्ज नहीं दुनिया से अनाज मांगना पड़ जाएगा और यही पाकिस्तान की सबसे बड़े फिखर है सच यहिया कि Pakistan परिशान है कुछ लोग जंग जंग चिला रहे हैं और इन आवाज से पड़े लिके पाकिस्तानियों का दिल बैठा जा रहा है दुनिया के दो ताकतवर मलकों की दो ताकतवर शक्सिय थे लेकिन मिलने का अंदाज ऐसा मानो दो पुराने जिगरी दोस्त मिल रहे हो ना कोई दिखावा ना कोई फोमेलिटी और इसमें अब कुछ नया भी नहीं रहा मोधी के हर विदेशी दोरे पर ऐसी तस्वीरे देखने के दुनिया आधी हो चुकी है लेकिन ऐसी तस्वीरों को एक पाकिस्तानियों के सीने पर हर बात बर्चियां चल जाती है वज़ा ये कि इन तस्वीरों को देखर पाकिस्तानियों को याद आ जाता है कि उनके उखमरानों को दुनिया में कोई पूचता तक नहीं है अब देखिए मैना बर पहले ही इमरान खान ट्रॉम्प से मिलने पहुचे थे तब इमरान की बॉड़ी लेंगविज कुछ ऐसी थी जैसे किसी लाला के पास उधार मांगने आए किसी खरीब किसान की होग इमरान ट्रॉम्प को चुप चाप सुनते रहे बार बार हातों को मसलते रहे अपने हाथ के अंगूठियों से घेरते रहे जाहिर थ अब प्रधान मंतरी मोदी और अमरेका के पूर राश्पती बराख ओबामा की मुलाकात की तस्वीरे भी देख लिजिए दोनों ऐसे टहलने लगे जैसे पुरानी दोस्तियों अबामा को पी-म मोदी ने अपने हाथ से चाहे पे लाई ऐसी तस्वीरे बताती हैं कि ये रिष्टा बराबरी का है अब ये तस्वीर देखे बाट साल 2013 किये तब इमरान के खुरसे पर नवाज शरीफ बैठा करते थे और अमेरिका के राश्पती थे ओबामा अब वो मामा के सामने बैठे नवाज को भी देख लीजिए नवाज शरीफ का कॉन्फिडन्स देखिए वो अपनी बात रखने के लिए चार हरफ घर से लिख कर लाए थे बार बार उस कागस को ऐसे पढ़ रहे थे जैसे कोई बच्चा इम्तहान से पहले आखरी बार किताब को पलट रहा हूँ पाकिस्तानी आवाम को पहले ही महंगाई और डूपती करंसी जैसे सौ गम हैं उपर से ऐसे ने था इसी के लिए तो कहावत है एक तो करेला उपर से नीन चड़ा